कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। यूं तो देश में तमाम तरह के मुद्दे इस समय ज्वलंत हैं और तमाम तरह के मुद्दे इस समय राजनीतिक सरगर्मियों को बढ़ा रहे हैं। चाहे ज्ञानवापी के मुद्दे की बात करें, चाहे तेजो महालय ताजमहल की बात करें, चाहे श्री कृष्ण जन्मभूमि ईदगाह की बात करें और चाहे विष्णु स्तंभ और कुतुब मीनार की बात करें, अलग अलग तरह के मुद्दे इस समय देश में चर्चा में है और लगातार इन मुद्दों पर बयानबाजी का दौर जारी है। तो कहीं बयानबाजी के दौर में कुछ बातें ऐसी हो जाती हैं जिनसे मामला बड़ा उलझ जाता है। जी हाँ, कुछ मामला ऐसा ही हुआ जब नुपुर शर्मा के जुबान से ऐसे शब्द निकले जिस पर अब लगातार बखेड़ा बनता नजर आ रहा है और बखेड़ा इस कदर आगे बढ़ा, बढ़ता चला गया, उलझता चला गया कि उस बखेड़े की जो बुनियाद है वो भारत से शुरू होकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक पहुंच गई। यानी ओआईसी, ओआईसी के संतावन देशों ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की और कतर, ईरान, कुवैत जैसे देशों ने कहा कि यह गलत है और इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। हालांकि कार्रवाई करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने नुपुर शर्मा को, नवीन जिंदल को छह साल के लिए पार्टी से निष्कासित कर दिया और लगातार उन पर मुकदमे भी दर्ज हो रहे हैं अलग-अलग जगहों पर लोगों के द्वारा। पर जो बयानबाजी है वो केवल केवल नुपुर शर्मा के द्वारा की गई, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि हमारे देश में बयानबाजी का दौर जारी है और यहाँ पर अभिव्यक्ति के अधिकार के तहत लगातार लोग इस तरह के बयान देते रहते हैं। कोई बयान देता है कि हम बाबरी मस्जिद जैसा दोबारा नहीं होने देंगे, कोई बयान देता है कि अब मुसलमान शांत नहीं रहेंगे और तमाम तरह के उपद्रव यहाँ पर होते रहते हैं। और जो एक सुनियोजित साजिश के तहत तमाम तरह के उपद्रवों को जन्म दिया जाता है। उपद्रवों की बात करें, चाहे दिल्ली दंगों की बात आप कर लें और चाहे सीएए और एनआरसी के समय की, उस समय की जब लगातार शाहीन बाग जैसे तमाम देश में जगहों पर कम्युनिटी बैठी हुई थी और वहां पर विरोध प्रदर्शन हो रहा था, पर विरोध प्रदर्शन शांतिपूर्ण था। हालांकि कुछ जगह जरूर उपद्रव हुआ, हिंसा हुई, गाड़ियां जलाई गई और बड़ी संख्या में लोगों के साथ कार्रवाई की गई और गिरफ्तारियां की गई, संपत्ति कुर्क की गई कि आप अगर किसी बात का विरोध करना चाहते हैं तो उसको शांतिपूर्ण ढंग से करें। उसके बाद लगातार शांतिपूर्ण प्रदर्शन हुए। पर अभी हम हाल में जिस तरह देख रहे हैं कि पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव निप-, निपटने के बाद एक अलग ही व्यवस्था चल रही है। व्यवस्था कहीं चल रही है कि यहाँ पर रामनवमी की बारात निकलती है तो हमला होता है, जैसा कि राजस्थान की करौली में हुआ।
और जो ये रामनवमी और हनुमान जयंती पर हमले की बात हम बता रहे हैं कि रथ यात्रा पर, शोभा यात्रा पर हमला हो रहा है, ये केवल उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ। कहा जाता है उत्तर प्रदेश में भैया ज़्यादा होता है, बड़ी आबादी वाला राज्य है, इस कारण ज़्यादा होता है। बीजेपी का शासन है यहाँ पर, दोबारा सैंतीस साल के मिथक को तोड़कर योगी दोबारा यहाँ मुख्यमंत्री बने हैं, दूसरे कार्यकाल की शुरुआत की है, सक्रिय कार्यकाल दिख रहा है। और पर जब हम बात करते राजस्थान की, उत्तराखंड की, कलकत्ता की, केरल की, तो कहीं ना कहीं ये बात नजर आती है कि जो सुनियोजना होती है, योजनाएं होती हैं उपद्रव करने की, केवल एक जगह सीमित नहीं होती है और अलग अलग जगहों पर उपद्रव को अंजाम दिया जाता है। और क्या कहना चाहते हैं ये समझ में भी नहीं आता। उसके बाद लगातार ये कहा गया है कि लाउड स्पीकर उतारे जा रहे हैं और लाउड स्पीकर उतारने के पीछे भी वजह रही जो भी जहां पर चाहे वो मंदिर हो, चाहे मस्जिद हो, चाहे गुरुद्वारा हो, जहां पर भी अत्यधिक ध्वनि यानी मान्यता से ज़्यादा लाउड स्पीकर लगे हुए थे, वो ध्वनि प्रदूषण कर रहे थे, उनको उतारने का आदेश दिया गया और बड़ी संख्या में उतारे गए। इसमें मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, तमाम जो धार्मिक स्थल थे उनको शामिल थे। यहाँ पर किसी एक विशेष धर्म को निशाना नहीं बनाया गया। बयानबाजी दौर होते रहते हैं, बयानबाजी देश में स्वतंत्रता के, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है, लोग देते रहते हैं। पर यहाँ पर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि नुपुर शर्मा वाले बयान में के बाद दंगे हुए, दंगे तो नहीं बोलेंगे, उपद्रव हुआ। और उपद्रव क्यों हुआ? कानपुर में हुआ, परेड इलाके में हुआ। ये परेड इलाका वही इलाका है जहां पर सीए एनआरसी के समय भी बड़ी हल यानी कहा जाएगा बड़ी स्थिति गंभीर हो गई थी सीए एनआरसी के समय भी, और वहां पर भी उस समय हिंसा हुई थी और पुलिस ने यहाँ पर सबक नहीं लिया। जो हमारी खुफिया एजेंसी है उन्होंने सबक नहीं लिया। उसके बाद तीन जून को जुमे की नमाज के बाद यहाँ पर भी नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल जैसे लोगों के बयान के चलते यहाँ पर उपद्रव हुआ, पत्थरबाजी हुई। और पत्थरबाजी की योजना इतनी पुख्ता थी कि घरों पर पत्थर रखे गए, ठेलों पर पत्थर लाए गए, पेट्रोल बम चलाए गए, फायरिंग हुई और लोग घायल हुए। हालांकि यहाँ पर दंगा और सांप्रदायिक हिंसा जैसी कोई घटना नहीं हुई। यहाँ पर विरोध प्रदर्शन था, उपद्रव था, उपद्रव था नुपुर शर्मा के बयान को लेकर कि नुपुर शर्मा पर कार्रवाई हो। उन पर कार्रवाई हो रही है, कई जगह उनके खिलाफ मुकदमा हो रहा है, पर अपनी ही संपत्ति को नुकसान पहुंचाना क्यों? देश आपका है, संपत्ति आपकी है, राष्ट्रीय संपत्ति है, राज्य, राज्य की संपत्ति है, उसको आप नुकसान पहुंचा रहे हैं। अपने ही जो सुरक्षा करती पुलिस बल, उस पर आप पत्थरबाजी कर रहे हैं और यहाँ पर एक योजना बनाए जाते हैं। खैर जांच चल रही है, कई लोग गिरफ्तार हुए हैं, पीएफआई से उनका संपर्क बताया जा रहा है और साथ ही साथ पचास से ज़्यादा लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और साथ ही साथ पोस्टर भी जारी किए जा रहे हैं, जो कि योगी सरकार का एक शुरू से एक व्यवस्था रही है कि अगर कोई उपद्रव करता है, हिंसा करता है, गलत चीज़ है, तो उसकी वीडियोग्राफी कराएंगे, उसके पोस्टर लगाएंगे, पोस्टर के माध्यम से उनको गिरफ्तार किया जाएगा। हालांकि कई लोग सरेंडर भी करने गए कि हम अपने गलतियों के लिए थाने में सरेंडर करते हैं। प्रक्रिया चलती रही। पर उस दिन के बाद से, तीन जून के बाद से लगातार चर्चाओं का माहौल गर्म रहा और बयानबाजी के दौर इस पर चलते रहे। कोई ना काफी बताया, कोई काफी बताया। और जैसे मैं आपको बताया, ओआईसी ओआईसी के जो देश है, उन्होंने भी प्रतिक्रिया जाहिर की थी कि इस तरह नहीं होना चाहिए। हालांकि उस पर कार्रवाई हुई, उसको उनको छह साल के लिए पार्टी से निष्कासित किया गया। पर अंतर्राष्ट्रीय मामले पर इसकी इस तरह से तीक्ष्ण आलोचना होना, ये मामला अचानक से कानपुर से शुरू होकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक पहुंच जाना, ये बात कुछ हजम नहीं होती थी। हजम इसलिए नहीं होती थी कि कहीं ना कहीं ये व्यवस्था थी, एक योजना थी, क्योंकि देश में कई ऐसे राज्य जहां पर मुस्लिम बहुसंख्यक हैं, अगर बुरा लगा था तो उनको भी लगना चाहिए था। और उत्तर प्रदेश के अन्य जिलों की बात करें तो तीन जून की बात करें तो चौहत्तर जिलों में ऐसा नहीं हुआ, केवल कानपुर के विशेष इलाके में ऐसा हुआ। और सूत्र बताते हैं चूंकि वहां पर जो शत्रु संपत्ति पर कब्जा था उसके खिलाफ लगातार अतिक्रमण अभियान चल रहा था, जिसके चलते गुस्सा था, रोष था, और रोष इस मामले को लेकर एक प्रकार से इस बहाने से लेकर सामने आ गया। खैर वो घटना उस तरह की कार्रवाई चल रही है, पर आज जुमे को लेकर भी तमाम पुख्ता तैयारियां थी, उसके बावजूद देश के कई हिस्सों में आगजनी हुई, पथराव हुआ। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो सहारनपुर, बिजनौर, देवबंद, प्रयागराज, बनारस जैसे जगहों पर भी पथराव किए गए, नारेबाजी की गई। लखनऊ में भी नारेबाजी की गई, प्रयास किया गया सद्भावना को खराब करने का, सौहार्द को खराब करने का। हाल ही पुलिस व्यवस्था थी, मजबूत थी, और वहां पर एक हल्का पुलिस बल का उपयोग करके और वहां पर स्थिति सामान्य की गई। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी कहा गया कि जो भी उपद्रवी हैं उनकी वीडियोग्राफी के माध्यम से पहचान की जाएगी, उन पर कार्रवाई की जाएगी। पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि उपद्रव करने वाले हैं कौन? उपद्रव करने वाले हमारे वो साथी हैं, भाई हैं, जो कि बोलते हैं कि हम देशभक्त हैं, देश हमारा है, और देश अगर हमारा है तो फिर इस तरह की घटनाएं क्यों? सरकारी संपत्ति को नुकसान क्यों? अपने देश को नुकसान क्यों? अपने देश के साथियों पर पथराव क्यों? भाई ये देश उन्हीं का देश तो है जिनके राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन हुआ करते थे, जिनके राष्ट्रपति डॉक्टर फखरुद्दीन अली हुआ करते थे, जिनके राष्ट्रपति भारत रत्न अब्दुल एपीजे कलाम हुआ करते थे। मिसाइल मैन के नाम से इनको दुनिया जानती है। और अगर उनके जीवन की बात करें तो वो आदर्श जीवन था जिसकी तुलना कोई नहीं कर सकता। यह देश की बात करें तो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी अशफाक उल्लाह खां का भी ये देश है, मोहम्मद अली जिन्ना का भी देश था। तो लगातार इस देश को लेके लोगों ने अपनी आहुति दी, प्राणों की आहुति दी, और तब ये देश आजाद हुआ। अशफाक उल्लाह खां नाम रहे, डॉक्टर जाकिर हुसैन राष्ट्रपति बने, डॉक्टर फखरुद्दीन अली राष्ट्रपति बने, एपीजे अब्दुल कलाम राष्ट्रपति बने। तो ये देश उन्हीं का तो है।
और जब देश उन सभी का है तो फिर यहाँ पर हिंसा क्यों, यहाँ पर उपद्रव क्यों, यहाँ देश की संपत्ति को नुकसान पहुंचाना क्यों? अगर कोई मामला किसी के खिलाफ कोई टिप्पणी की गई है, कोई बात कही गई है, तो उसको अपने देश में ही शांतिपूर्ण ढंग से आप कहिए। और हमारे देश में संविधान सबसे ऊपर है, कानून सबसे ऊपर है और लगातार कार्रवाई की जा रही है और कार्रवाई का जो प्रोसेस है वो चलता आ रहा है। क्योंकि देश में बयानबाजी केवल नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल के समय से नहीं हुई, यहाँ पर जो बयानबाजी का दौर है वो पुराना है और लगातार अभिव्यक्ति की आजादी के तहत यहाँ पर बयानबाजी होती रहती है, कटाक्ष होते रहते हैं, फेसबुक वाल से और तमाम तरह के गंदे यहाँ पर अभिलेख लिखे जाते हैं, बताया जाता है, गिरफ्तारी होती है, IT act लगता है और सामाजिक सौहार्द को बिगाड़ने की धारा के तहत जेल भी भेजा जाता है। जेल की मांग करना ठीक है, आप अपनी मांग को रख सकते हैं, ज्ञापन दे सकते हैं, सौहार्दपूर्ण तरीके से आप जा सकते हैं, बता सकते हैं कि ये इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, पर उपद्रव कैसा? क्या ये उपद्रव चुनाव को देखते किया जाता है? क्या उपद्रव सुनियोजित योजना के देखते हुए किया जाता है? ऐसा उपद्रव कर रहे हैं कि हमारे देश की आन बान शान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धक्का लग रहा है। भाई, आप हमारे देश की आन बान शान को महान बनाते हैं, आप हमारे देश की आन बान शान को सम्मान करते हैं, फिर हमारे देश के सम्मान को आप ठेस क्यों पहुंचा रहे हैं? कोई समस्या है सरकार से, कोई दिक्कत है, कोई कार्रवाई नहीं हो रही तो संविधान के मुताबिक सहारा लिया जाता है। बाबरी मस्जिद जैसा बड़ा प्रकरण, राम मंदिर बाबरी मस्जिद जैसा बड़ा प्रकरण जिसको सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद सुलझा लिया गया, वो मामला जो दशकों से चला आ रहा था, सदियों से चला आ रहा था, 500 साल चले इस मामले को सुलझा लिया गया और जिसको देश की आवाम के दोनों हिस्से ने, चाहे हिंदू बात करें या मुस्लिम की बात करें, सहज स्वीकार किया। हालांकि उस समय बयानबाजी हुई थी, इस मामले के खिलाफ जाने की बात की गई थी, पर मुस्लिम साथियों ने इसको हृदय से स्वीकार किया। पर जब हम देश के संविधान में भरोसा करते हैं, देश के कानून में भरोसा करते हैं, gyanvapi masjid का जो मामला है वो भी कोर्ट में है, वहां पर भी लगातार सुनवाई चल रही है, साक्ष्य प्रस्तुत किए जा रहे हैं, सर्वे किए जा रहे हैं, रिपोर्ट सौंपी जा रही है और कहा जा रहा है कोर्ट के माध्यम से ये मामला हल होगा, जिसको लेकर दोनों पक्ष तैयार भी हैं। फिर अन्य मामलों पे हम उग्र क्यों हो जाते हैं, अन्य मामलों पर उपद्रव क्यों करते हैं? ये देश आपका है, उपद्रव क्यों कर रहे हैं? उपद्रव की कहानी कहां से शुरुआत होती है? क्या ये उपद्रव पोषित है? क्या ये उपद्रव सुनियोजित योजना के तहत किया गया है? क्या इस उपद्रव के माध्यम से देश को कुछ अलग संदेश देना चाहते हैं? क्या संदेश देना चाहते हैं? देश तो आपका ही है। जब आप देश हित की बात करते हैं, जब आप देशभक्त होने की बात करते हैं, जब आप कहते हैं कि देश हमारा है, जो कि सीए एनआरसी के समय आप कह रहे थे कि देश में हमारी पीढ़ियां हैं, इस देश में हमारी कौम रहती है, इस देश के लिए हमने बलिदान दिया, तो जब देश में आप अपनी नागरिकता के लिए संघर्ष करते नजर आ रहे थे, बोल रहे थे देश हमारा है और हम अपने देश में ही रहेंगे, इस तरह के, हालांकि ऐसी कोई बात सीए एनआरसी में नहीं थी जिसको लेके आंदोलन किया गया, पर व्यापक प्रचार प्रसार के चलते कुछ चीजें लोग अनभिज्ञ थे।
पर यहां पर अनभिज्ञता की कमी क्या है भाई? आप अगर कोई बात है तो उसको कहा जा सकता है और मामले को उठाया जा सकता है। बयान तो यहां पर कई तरह के लोग देते हैं, बयान तो यहां पर हैदराबाद के सांसद ओबीसी भी देते रहते हैं, पर उन बयानों पर कोई इतनी प्रतिक्रिया दर्ज कराना या उस बयान को लेकर उपद्रव कराना, ये कहां से लाजमी होगा? उपद्रव केवल उपद्रव होता है। जैसे आतंकी केवल आतंकी होता है, अपराध केवल अपराध होता है, तो वैसे ही उपद्रव केवल उपद्रव होता है। उपद्रव से आप देश की आन बान शान को क्षति पहुंचा रहे हैं। साथ ही साथ यहां पर एक मुद्दा और भी है कि जो ओआईसी, जो इस्लामिक संगठन है, सहयोग संगठन है, जो लगातार इस मुद्दे पे कहा, प्रतिक्रिया आई, तो मैं पूछना चाहता हूं, जब मुद्दा चीन के उइगर मुसलमानों का आता है तो ये प्रतिक्रिया कहां चली जाती है? ये प्रतिक्रियाएं, ये सहानुभूति, ये दर्द कहां चला जाता है? जब कश्मीर में हिंसा होती है, हिंदुओं को मारा जाता है, तो दर्द कहां चला जाता है? तो तो ओआईसी समेत तमाम देशों के लगभग शांति रहती है। हमारे देश में तमाम तरह के राजनीतिक हस्तियां जो कि समय समय पर ट्वीट करती रहती है, उनमें भी शांति छा जाती है। कोई बातचीत नहीं होती, कोई विरोधाभास नहीं होता है, कोई हलचल नहीं होती है, कोई पुरस्कार नहीं लौटाए जाते हैं। पर जब बात उत्तर प्रदेश की होती है, जब बात भारत की होती है, जब बात हिंदुओं की होती है, तो सबको दर्द होता है, सबको दिक्कत होने लगती है। तो उपद्रव यहां पर हो रहा है तो उपद्रव के लिए ये भारत सरकार देखेगी, कार्रवाई करेगी और न्यायोचित कार्रवाई चल रही है और मुकदमे के हिसाब से जो कानूनी प्रक्रिया है तो जेल भी जा सकती है, वो कानूनी प्रक्रिया है, उसमें किसी का हस्तक्षेप नहीं है, कानून का अपना काम होता है। पर केवल केवल भारत के मुद्दों पर बोलना, पाकिस्तान में कल ही एक हिंदू धार्मिक स्थल को निशाना बनाया गया, तोड़ा गया और लगातार वहां पर अल्पसंख्यकों को निशाना बनाया जा रहा है, कोई बोलने वाला नहीं है, किसी का कोई बयान नहीं आया, किसी का कोई रोष नहीं आया, किसी ने किसी के राजदूत को तलब नहीं किया। चीन में लगातार हम देख रहे हैं, जानकारी मिलती रहती है कि सिनपियांग छान जो प्रांत है वहां पर किस तरह से लगातार डिटेंशन कैंप के माध्यम से वहां पर शोषण किया जा रहा है। वो भी तो आपके भाई हैं, वो भी अलग नहीं है, पर उस पर बोलने वाला कोई नहीं है। सबके सामने पता है कि किस तरह वहां पर मानवाधिकार की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, किस तरह वहां पर मानव का शोषण किया जा रहा है, सबको पता है, पर वहां पर बोलने वाला कोई नहीं है कि भारतीय मुद्दे पर अगर कोई बात होती है तो यहां पर बोला जाता है। खैर, जो भी बयान आया था बयान गलत था, मैं बयान का अपने कार्यक्रम के माध्यम से निंदा करता हूं, बयान गलत था और बयान पर जो कार्रवाई हुई वो भी सही है और जो भी कार्रवाई कानूनी हो रही है उसका भी पूरा समर्थन करता हूं, ठीक है। पर यहां पर जो बयान उसके बाद आने शुरू हुए कि गोली मार देंगे, हमला कर देंगे, रेप कर देंगे, इस तरह के बयान आना ये गलत है, ये भारतीय संस्कृति नहीं है, क्योंकि आप भारतीय हैं।
अगर आप अपने आप को बोलते हैं भारतीय हिंदू तो भारतीय मुसलमान, तो भारत शब्द आपसे जुड़ा हुआ है और देश आपका है। और जब आप देश की बात करते हैं और जब देश की बात आप करते हैं, देश की मिट्टी में आपके पूर्वजों का रक्त मिला हुआ है, कुर्बानियां दी हैं, आहुतियां दी हैं और ऐसे पूर्वज रहे हैं जिन्होंने देश का नाम पूरे विश्व परिदृश्य में ऊंचा किया है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ऐसे ही विलक्षण प्रतिभा के धनी नामों में एक रहे जिनको लोग आदर्श मानते हैं। तो हमको वैसा भी दृष्टिकोण रखना है, हमको वैसा भी चाल चलन रखना है कि देश आपका है, देश की क्षति को नुकसान पहुंचा के आपको क्या फायदा मिलेगा। अगर आपकी कोई बात है, अगर आपको कोई बात गलत लगती है तो आप उसका एक शांतिपूर्ण ढंग तरीके से उसके लिए आप प्रदर्शन कर सकते हैं। पर पत्थर चलाना, सुनियोजित योजना के तहत यहाँ पर पथराव करना और एक योजना के तहत यहाँ पर उग्र होना, ये गलत है। यहाँ पर केवल और केवल गलती मानी जाएगी। आपकी बात जो कि एक बेहतर तरीके से कही जा सकती थी, उस बात को लेकर अब आप उल्टे ही दोषी साबित हो रहे हैं, कार्रवाई हो रही है, गिरफ्तारियां हो रही हैं, तो कहीं ना कहीं ये नुकसान आपका ही है। देश आपका है, सोचना चाहिए और साथ ही साथ प्रयास करना चाहिए कि ऐसे मामले अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ना जाएं। और मैं इस माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो बड़े-बड़े देश हैं उनको भी एक निवेदन करना चाहूँगा कि केवल और केवल इन मुद्दों पर ही नहीं, जो बाकी विश्व में जिन मुद्दों पर भी जहां पर भी मानव जाति का शोषण हो रहा हो, चाहे वो किसी भी धर्म से बिलोंग करता हो, किसी धर्म से आता हो, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, अगर हो रहा है तो सब पर अपनी आवाज़ उठाएं, क्योंकि मानव जाति के लिए आवाज़ उठाना आपकी जिम्मेदारी है। अगर भारत में मुस्लिम पर कष्ट होता है तो आप आवाज़ उठाते हैं, तो अगर पाकिस्तान में हिंदू पर कष्ट होता है तो वहां पर भी आपको आवाज़ उठानी चाहिए। केवल एक तरफा निंदा, एक तरफा पक्षपात की राजनीति नहीं होनी चाहिए। दोहरा राजनीति यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर अगर निंदा करते हैं तो निंदा में आपके सब लोग आना चाहिए, केवल एक मामले पर निंदा नहीं होनी चाहिए। नाराजगी जायज है, टिप्पणी जायज है, और टिप्पणी जो की गई निश्चित रूप से उस पर जो विरोध हो रहा है वो भी जायज है, पर उपद्रव जायज नहीं है। टिप्पणी गलत थी, उसका सभी जगह लोगों ने विरोध किया, हमारे पड़ोसी देशों ने विरोध किया और विरोध ठीक है, पर किसी पर निंदा केवल एक पक्षी करना, अन्य अन्य देशों में क्या हो रहा है उस पर कोई बात ना करना, उस पर चुप्पी साध लेना, ये गलत है। तो मेरा मानना यही है कि आप उपद्रव करें, पर कम से कम ऐसा तो ना करें कि कम से कम प्रदर्शन करें, विरोध करें। विरोध कर सकते हैं, आपका अधिकार है, पर विरोध के माध्यम से आप ईंटें, गुम्मा, पथराव पेट्रोल बम, इस तरह की चीजें होना गलत है। देश आपका है और सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाएंगे तो नुकसान आप ही का है, क्योंकि उपद्रव का कोई धर्म नहीं होता, हिंसा की कोई परिभाषा नहीं होती, आतंकी का कोई जाति नहीं होती, कोई धर्म नहीं होता है। जो आतंकी होता है वो आतंकी होता है, अपराधी अपराधी होता है, उसका किसी धर्म से लेना देना नहीं है। जो भी कार्रवाई होगी वो भी चलती रहेगी। तो यहाँ पर अगर कोई बात बुरी लगती है तो उसके खिलाफ आप विरोध प्रदर्शन करिए, पर विरोध प्रदर्शन के साथ साथ पथराव, एक योजना के तहत यहाँ पर आगजनी करना, पथराव करना, गाड़ियों में आग लगा देना, ये कहीं ना कहीं आपको दिखाता है कि आप भारत के नागरिक होने के नाते अपनी नैतिक जिम्मेदारी भूल चुके हैं। कि भारत का संविधान आपको अधिकार दी है, आपका मौलिक अधिकार भी है, आपका नैतिक अधिकार भी है, तो आपका एक संवैधानिक व्यवस्था भी है, भारत के नागरिक होने के नाते आपकी जिम्मेदारी भी है कि सरकारी संपत्तियों को नुकसान ना पहुंचे। देश में अमन सौहार्द की भावना को बनाए रखने के लिए यहाँ पर जुड़ाव जरूरी है और कुछ एक राजनीतिक हस्तियों, एक राजनीतिक मनसा और योजनाओं के तहत हमको अपने आप को बांटना नहीं है, आपसी अमन चैन बना के रखना है। क्योंकि हमारे देश में गंगा जमुनी तहजीब से हम हमेशा चलते आए हैं। हम ईद भी मनाते हैं तो हम दिवाली भी मनाते हैं, हम ऐसे ही त्यौहार को साथ मनाते चले आते हैं। उसी भावना के साथ हमको आगे बढ़ना है, ना कि उपद्रव से अपने देश की आन बान शान को, सम्मान को ठेस पहुंचाना है। तो आज की चर्चा में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।